Hello student, welcome to YouTube channel Commerce Proficiency. आज की क्लास में कंसेप्ट स्टार्ट करेंगे हम moment about assumed mean वाला। इसे लास्ट क्लास में हमने ऑलरेडी कवर कर लिया concept moment about actual mean कि कैसे हम एक्चुअल मीन से मोमेंट कैलकुलेट करते हैं। विद एग्जांपल हमने कवर किया कंसेप्ट। अगर अभी तक आपने लास्ट क्लासेस नहीं देखी, देखिए ताकि आपकी स्टडी में कंसिस्टेंसी बनी रहे। अगर अभी तक आपने मेरे यूट्यूब चैनल Commerce Proficiency को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिए ताकि जब भी मैं वीडियोस अपलोड करूं सबसे पहले नोटिफिकेशन के पास जाए और वीडियोस को सबसे पहले देखो और आपकी स्टडी बूस्टअप हो। Moment about assumed mean में क्या है कि यहाँ पे जो हम मोमेंट कैलकुलेट करेंगे वो हम यहाँ पे एक्चुअल मीन की बजाय अज्यूम मीन से कैलकुलेट करेंगे। रीज़न क्या रहता है कि जब हम एक्चुअल मीन कैलकुलेट कर लेते हैं तो मान लेते हैं कि वो एब्सोल्यूट फिगर में नहीं आता, वो फ्रैक्शंस में आ जाता है, यानी कि पॉइंटों में आ जाता है जो मीन वैल्यू होती है। तो फिर हमें क्या चाहिए होता है, डेविएशन चाहिए होता है। हम देखते हैं कि सीरीज़ का मीन से कितना डेविएशन है। तो जब हमारे पास मीन वैल्यू फ्रैक्शंस में आ जाती है, पॉइंट्स में आ जाती है, तब डेविएशंस भी क्या होगा, मुश्किल हो जाएगा कैलकुलेट करना, क्योंकि उसके लिए हमें बहुत सारी कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, टाइम बहुत ज़्यादा लग जाएगा, पॉइंटों में हमें है जो डाटा रिसीव होगा, डेविएशन पॉइंटों में आएगा, उसके बाद प्रोसीजर लेंथी हो जाएगा, कैलकुलेशन करनी कॉम्प्लिकेशंस हो जाएगी। तो इस केस में फिर क्या किया जाता है, अज्यूम मीन की जो हेल्प ली जाती है। पहले अज्यूम मीन से मोमेंट कैलकुलेट करते हैं, फिर उसको कन्वर्ट कर देते हैं central moment के अंदर। तो यहाँ पे इसको assumed mean को non-central Moment भी है जो कहा जाता है। इसको डिनोट करने के लिए जो यूज़ किया जाता है सिंबल वो आता है mu dash. Mu dash pronounce करते हैं इसको म्यू डैश की तरह है जब हम moment about assumed mean calculate करते हैं। अगर x one, x two, x three इस तरीके से चलता जाएगा एन नंबर तक, be the n value the variable x, तो ये एन वैल्यूज़ होती हैं एक्स वेरिएबल की। और जो ए होता है ये assumed mean होता है। जो rth moment about assumed mean is defined and given by, तो यहाँ पे किस तरीके से इसको हम डिफाइन कर सकते हैं, फॉर्मूला है म्यू डैश are. तो यहाँ पे समीशन ऑफ एक्स में से माइनस करेंगे assumed mean को, एक्चुअल मीन की जगह यहाँ पे अब क्या पुट कर देंगे वैल्यू assumed mean की कर देंगे, क्योंकि यहाँ पे कंसेप्ट कौन सा लेके चल रहे हैं हम, assumed mean वाला। डिवाइड बाय नंबर्स कर देंगे। जो यहाँ पे आर होते हैं यही है वैल्यू जो आर की यहाँ पे पुट करके चलते हैं। जो म्यू आर डैश है जो rth moment about the assumed mean A है, और जो आर यहाँ पे वैल्यू पुट की जाती है वो फर्स्ट फोर जो मोमेंट हम कैलकुलेट करते हैं, ज़्यादा इसलिए कैलकुलेट नहीं करते हैं क्योंकि यहाँ पे कैलकुलेशन है जो कॉम्प्लिकेटेड हो जाती है अगर हम ज़्यादा इस चार से ज़्यादा मोमेंट का जो कैलकुलेट करने की कोशिश करते हैं।
तो ये तब पॉसिबल होती है फॉर्मूला जब इंडिविजुअल सीरीज़ हो। अगर सीरीज़ हमारे पास फ्रीक्वेंसी वाली है, फ्रीक्वेंसी किस सीरीज़ के अंदर होती है, डिस्क्रीट या फिर कॉन्टिन्यूस सीरीज़ के अंदर होती है, तो उस केस में कैसे हम कैलकुलेट करेंगे अज्यूम में लगा करके मोमेंट की वैल्यू को। तो यहाँ पे फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन केस में जो rth moment about assume mean तो डिफाइन करने का फॉर्मूला होता है mu dash R value summation of, तो यहाँ पे किससे मल्टीपल कर दिया जाता है, फ्रीक्वेंसी से मल्टीपल कर दिया जाता है, एक्स माइनस में अज्यूम मीन और इसकी जो आर वैल्यू पुट करते जाएंगे डिवाइड बाय नंबर, तो यहाँ पे जो नंबर आएगा वो फ्रीक्वेंसी का टोटल लिया जाएगा। जैसे यहाँ पे हमने पास इंडिविजुअल सीरीज में सिंपल फॉर्मूला लगाया है क्योंकि यहाँ पे हमारे पास फ्रीक्वेंसी नहीं होती है। जब हमारे पास फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन होता है यानी कि कॉन्टिन्यू या डिस्क्रीट सीरीज होती है, तो फिर हम इसी फॉर्मूले में क्या करते हैं, एफ को मल्टीपल में ले आते हैं, तो एफ इंटू डेविएशन है जो अज्यूम मीन से सीरीज का आ जाता है। तो यहाँ पे आर की वैल्यू पुट करते हैं वन टू थ्री फोर। तो यहाँ पे वेरियस non-central Moment है जो कैसे कैलकुलेट करते हैं, तो हमारे पास एक टेबल की हेल्प से इसको समझते हैं। अगर इंडिविजुअल सीरीज़ है तो कैसे फॉर्मूला लगाया जाएगा, अगर डिस्क्रीट या फिर कॉन्टिन्यूस सीरीज़ है तो कैसे हम कैलकुलेट करते हैं फॉर्मूलाज हैं। सबसे पहले म्यू डैश वन अगर फर्स्ट मोमेंट की वैल्यू कैलकुलेट करें अज्यूम मीन से तो कैसे कैलकुलेट की जाती है, समीशन ऑफ एक्स माइनस में अज्यूम मीन, तो यहाँ पे फर्स्ट है तो यहाँ पे वन इसकी पावर रख दी जाएगी डिवाइड बाय नंबर। तो यहाँ पे जो इसकी वैल्यू zero नहीं आएगी, जैसे कि हमने एक्चुअल मीन में पढ़ा था जब हमने लास्ट क्लास में moment about actual mean concept cover किया था, तो यहाँ पे फर्स्ट मोमेंट zero आ गया था, क्योंकि जब भी हम एक्चुअल मीन से डेविएशन लेते हैं तो हमेशा वो zero आता है। यहाँ पे अज्यूम मीन से जब हम डेविएशन लेते हैं तो zero नहीं आएगा, क्योंकि ये non-central वैल्यू जो होती है ली जाती है। ऐसे ही अगर हम mu dash two value calculate करते हैं, क्योंकि यहाँ पे फर्स्ट फोर मोमेंट की वैल्यू कैलकुलेट करते हैं, फर्स्ट कैलकुलेट हो गया, सेकंड, थर्ड और फोर्थ। जब हम सेकंड मोमेंट कैलकुलेट करते हैं तो उसके लिए क्या करते हैं, जैसे यहाँ पे आर की जगह टू पुट किया गया है तो यहाँ पे जब हम आर पावर में रखते हैं तो यहाँ पे भी आर की जगह क्या रख देंगे, टू वैल्यू पुट कर देंगे। तो समेशन ऑफ एक्स माइनस में अज्यूम मीन, तो यहाँ पे टू पावर हो जाएगी, डिवाइड बाय नंबर्स कर देंगे। थर्ड मोमेंट के लिए समेशन ऑफ एक्स माइनस में अज्यूम मीन, तो यहाँ पे पावर कितनी हो जाएगी, थ्री हो जाएगी, डिवाइड बाय नंबर्स कर देंगे। फोर्थ मोमेंट कैलकुलेट करने के लिए एक्स माइनस में ए इसकी पावर फोर रख दी जाएंगे और इसका समअप करके डिवाइड एन करें तो हमारे पास फोर्थ मोमेंट की वैल्यू आ जाएगी इंडिविजुअल सीरीज़ के अंदर। अगर बात की जाए डिस्क्रीट या फिर कॉन्टिन्यूस सीरीज़ की, तो वहाँ पे हमारे पास फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन आ जाता है, तो फॉर्मूला यही सेम रहेगा, सिर्फ हमने क्या करना है कि फ्रीक्वेंसी से मल्टीपल करते जाएंगे। यहाँ पे जैसे ये फॉर्मूला यहाँ पे फ्रीक्वेंसी से मल्टीपल कर दे तो फॉर्मूला क्या बन गया, summation of frequency x minus में अज्यूम मीन फर्स्ट मोमेंट के लिए वन आ गया आर की जगह divide by N. X minus में ए को हम कैसे डिनोट करते हैं, डेविएशन से डिनोट करते हैं, जिसको हम शॉर्ट डी लिखते हैं, स्मॉल डी की जो नंबर से हम डिनोट करते हैं।
एक्स माइनस ए को हमने डी से यानी कि डेविएशन से जो डिनोट कर दिया, वन पावर एज it is रख दी, मल्टीपल कर दिया फ्रीक्वेंसी से, फिर इसका समीशन कर दिया, तो हमारे पास डिवाइड करके नंबर से जो डिस्क्रीट या कॉन्टिन्यूस सीरीज के अंदर फर्स्ट मोमेंट की जो वैल्यू कैलकुलेट हो जाती है। ऐसे सेकंड मोमेंट के लिए summation of frequency x minus में ए इसका whole square divide by N, क्योंकि यहाँ पे सेकंड मोमेंट है तो पावर में क्या चला गया, टू आ गया। एक्स माइनस ए को डिनोट करते हैं डेविएशन से, तो डेविएशन रख दिया, उसका two power as it is रहेगा, फ्रीक्वेंसी एज इट इज़ रहेगी, एफ डी स्क्वायर को मल्टीपल करके समअप कर देंगे और डिवाइड कर दें नंबर से, तो हमारे पास सेकंड मोमेंट की वैल्यू आ जाएगी अज्यूम मीन से डिस्क्रीट या फिर कॉन्टिन्यूस सीरीज के अंदर। ऐसे नेक्स्ट अगर हमें थर्ड मोमेंट कैलकुलेट करना है, उसके लिए हमें कैसे कैलकुलेट करना पड़ेगा, summation of frequency x minus में ए, थर्ड मोमेंट तो पावर क्या हो जाएगी, थ्री हो जाएगी, डिवाइड बाय नंबर्स। तो यहाँ पे एक्स माइनस ए डिनोट करता है डी को, तो डी थ्री की हो जाएगा, फ्रीक्वेंसी से मल्टीपल करेंगे, समीशन डिवाइड बाय एन कर देंगे, तो हमारे पास क्या हो जाएगी, थर्ड मोमेंट की वैल्यू कैलकुलेट हो जाएगी। ऐसी फोर्थ मोमेंट कैलकुलेट करते हैं तो उसके लिए फॉर्मूला रहता है समीशन एफ एक्स माइनस में ए, फोर मोमेंट तो पावर में क्या आ जाएगा, फोर आ जाएगा, divide by N is equal to, कैसे इसको हम दोबारा शो कर सकते हैं, summation of frequency x minus A को डिनोट किया था डेविएशन से, पावर फोर एज इट रहेगी, डिवाइड बाय एन कर देंगे। तो यहाँ पे कहते हैं कि जो मोमेंट होते हैं इसको हम ज़्यादा भी ले सकते हैं, चार से ज़्यादा, पाँच छः सात जितने मर्जी ले सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर क्या होता है कि सिर्फ पहले चार मोमेंट जो कैलकुलेट किए जाते हैं, क्योंकि आगे इसके बाद हमें कैलकुलेशन करने में क्या होता है, दिक्कत हो जाती है। तो इस तरीके से तो हमने सिंपल कर लिया। अगर मान लेते हैं कि कुछ कॉमन फैक्टर से हैं सीरीज़ के अंदर, कुछ कॉमन फैक्टर है या तो एक्स कॉलम में या मिड वैल्यू में, तो उस कॉमन फैक्टर से जब हम डेविएशन को डिवाइड कर देते हैं, जब हम कॉमन फैक्टर से जिसे हम आई से डिनोट करते हैं, जब हम कॉमन फैक्टर से डेविएशन जिसे हम डी से डिनोट करते हैं तो डिवाइड कर देते हैं, यानी कि D divide by interval gap कर देते हैं, तो उससे हमारे पास क्या आ जाती है, स्टेप डेविएशन वाले फॉर्मूले की हेल्प से जो मोमेंट कैलकुलेट करने के लिए वैल्यूज़ आ जाती हैं। जैसे हम यहाँ पे एक्सप्लेनेशन कवर करते हैं, कहते हैं अगर कुछ कॉमन फैक्टर पाया गया है एक्स कॉलम में, अगर कॉन्टिन्यूस सीरीज है तो मिड वैल्यू कॉलम में, तो फिर फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन तो कंप्यूटेशन किया जाएगा जो प्रोसेस ऑफ मोमेंट, उसको फर्दर आगे सिंप्लीफाई करने के लिए डिवाइड कर दिया जाता है डेविएशन को, जो हमने अज्यूम इन से लिया था कॉमन फैक्टर आई से डिवाइड कर देंगे, यानी कि जो हमने यहाँ पे डी डिनोट किया डेविएशन को, इस डेविएशन को जब हम कॉमन फैक्टर यानी कि आई से डिवाइड कर देते हैं, यानी कि हम deviation divide by interval gap कर देते हैं, deviation deviation divide by interval gap करने से क्या होता है, कॉमन फैक्टर से डिवाइड करने से क्या होता है, सिंप्लीफाई हो जाता है प्रोसेस है जो मोमेंट कैलकुलेट करने का। तो यहाँ पे मल्टीपल किया जाता है वेरियस मोमेंट, जैसे आई, आई का स्क्वायर, आई का क्यूब, आई का फोर, क्योंकि यहाँ पे जब हम कॉमन फैक्टर से डिवाइड करते हैं तो फिर दोबारा फॉर्मूला में क्या करना पड़ता है, कॉमन फैक्टर मल्टीपल में भी लेना पड़ता है हमें। तो जब फर्स्ट मोमेंट है तो एज इट इज आएगा, सेकंड मोमेंट में टू हो जाएगा, थर्ड मोमेंट में थ्री पावर हो जाएगी, फोर्थ मोमेंट में फोर पावर हो जाएगी। दस are four non-central moment जो होंगे mu dash one, mu dash two, mu dash three and mu dash four कैसे कैलकुलेट किए जाएंगे उसको कवर करते हैं।
फॉर्मूला हमारे पास बन जाएगा फर्स्ट मोमेंट कैलकुलेट करने का summation of F deviation dash, यानी कि डी डैश लगाने का मतलब क्या है कि यहाँ पे हमने स्टेप है जो इंटरवल गैप डिवाइड वाला जो हमने फॉलो किया है, यानी कि कैसे फॉलो किया है हमने, जब डेविएशन को डेविएशन को डिवाइड कर दिया इंटरवल गैप से, जब हम डेविएशन को इंटरवल गैप से डिवाइड करते हैं तो ये डी डैश बन जाता है, जो यहाँ पे हमने यूज़ किया डी डैश। वन है तो वन में तो हमें पावर वन करने की कोई ज़रूरत नहीं होती क्योंकि यहाँ पे एज it is value जो आ जाती है डिवाइड बाय नंबर्स। यहाँ पे हमने डी डैश कैलकुलेट कर समय ये जो डी डैश कैलकुलेट किया हमने इंटरवल गैप को उस टाइम डिवाइड किया था, तो अब यहाँ पे फॉर्मूला में क्या कर देंगे, मल्टीपल कर देंगे। नेक्स्ट जब हम मोमेंट सेकंड की वैल्यू कैलकुलेट करते हैं तो उसके लिए summation F D dash, second moment है तो पावर में क्या चला गया, टू चला गया, डिवाइड बाय नंबर्स इनटू में, तो यहाँ पे इंटरवल गैप का भी क्या होगा, स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे मोमेंट टू है, सेकंड मोमेंट है तो टू से क्या कर देंगे इसको, मतलब कि इंटरवल गैप की जो हमारी पावर है, कॉमन फैक्टर की जो पावर है वो भी टू कर देंगे। थर्ड मोमेंट के लिए summation of F D dash, third moment है तो थ्री पावर कर देंगे, डिवाइड बाय नंबर, तो इंटरवल गैप की भी थ्री पावर लेके चलेंगे। म्यू फोर यानी कि फोर्थ मोमेंट कैलकुलेट करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, summation of F D dash, तो यहाँ पे पावर फोर हो जाएगी, divide by number, interval gap की भी पावर क्या कर देंगे, फोर कर देंगे। तो ये तब फॉर्मूला लगाना है जब हमने स्टेप आगे फर्दर कैरी किया गया है सिंप्लीफाई करने के लिए कैलकुलेशन को। स्टेप फर्दर कौन सा, कि हमने डेविएशन को इंटरवल गैप यानी कि कॉमन फैक्टर से डिवाइड कर दिया है, तब हमारे पास डी डैश की वैल्यू आ गई, तो उस केस में हमने ये फॉर्मूला जो यूज़ करना है। तो यहाँ पे डी डैश कैसे कैलकुलेट किया जाता है, एक्स माइनस में ए यानी कि deviation divide by interval gap, तो हमारे पास डी डैश की वैल्यू जो आ जाती है। जो इंटरवल गैप होता है इसको कॉमन फैक्टर भी बोला जाता है कि जो पूरी सीरीज़ के अंदर कॉमन वैल्यू होती है उससे हम डिवाइड कर देते हैं डेविएशन को। एक्स जो होता है ये वैल्यू भी हो सकती है और मिड वैल्यू भी हो सकती है एक्स कॉलम की। अगर डिस्क्रीट सीरीज़ है तो वैल्यूज़ को उठाएंगे और कॉन्टिन्यूस सीरीज़ है तो उसमें सबसे पहले हमें मिड वैल्यू कैलकुलेट करनी पड़ती है, उसके बाद हम क्या करते हैं आगे डेविएशन को कैलकुलेट करते हैं। नेक्स्ट टॉपिक आता है कि अगर moment about zero या फिर ओरिजिन से कैलकुलेट करें तो कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो यहाँ पे जब हम moment about zero या ओरिजिन कैलकुलेट करते हैं तो यहाँ पे इसको ग्रीक सिंबल जो वी रीड एज, इसको कैसे रीड करते हैं, nu, N U, nu word से जिसको डिनोट किया जाता है, एन यू, इसको वी को क्या बोलते हैं, न्यू से डिनोट करते हैं, एन यू वर्ड न्यू जिसे बोलते हैं। तो यहाँ पे X one, X two, X N तक ये वैल्यू चलेंगी, तो इसको वैल्यू जो ए वेरिएबल एक्स यानी कि एक्स जो वेरिएबल्स की वैल्यू होंगी वो आएगी। यहाँ पे जो आर्थ मोमेंट होगा zero का डिफाइन कैसे करेंगे, वी, वी यहाँ पे वी को क्या बोलना है, न्यू बोलना है, nu R value summation of X minus में ओरिजिन या zero है तो zero रख देंगे और इसका आर वैल्यू पुट कर देंगे डिवाइड बाय नंबर। तो इसको जब हम x में से zero माइनस करेंगे तो x बचेगा, तो यहाँ पे इसको कैसे लिख देंगे, समेशन ऑफ x की वैल्यू r, क्योंकि यहाँ पे x की r zero की r करेंगे तो zero की वैल्यू जब हम कुछ करते हैं तो वो zero ही आती है।
तो यहाँ पे हमारे पास सिंप्लीफाई हो जाएगा फॉर्मूला समीशन ऑफ एक्स की power r divide by number. अगर हमारे पास फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन गिवन है तो उसमें क्या करेंगे, फ्रीक्वेंसी से मल्टीपल कर दिया जाएगा। तो new R value summation of frequency, जैसे यहाँ पे हमारे पास फॉर्मूला था सिंपल वाला, तो यहाँ पे समीशन क्या करेंगे, फ्रीक्वेंसी से जो मल्टीपल करने के बाद समीशन लिया जाएगा। तो फॉर्मूला क्या आ जाएगा, summation of frequency x minus में zero इसकी आर पावर, यहाँ पे इसको हमने डिवाइड बाय एन बी करना है, डिवाइड बाय एन बी जो आएगा। तो इसको सिंप्लीफाई करके कैसे लिख सकते हैं, समीशन ऑफ एफ एक्स की पावर are, क्योंकि एक्स में से zero माइनस करने का मतलब है कि zero की तो कुछ वैल्यू होती नहीं है, तो सिंपल एक्स ही बचेगा यहाँ पे, तो एक्स की पावर are बच जाएगा, क्योंकि एक्स की पावर क्या है, आर में पड़ी है। तो यहाँ पे फ्रीक्वेंसी एक्स की power r divide by N है जो हो जाएगा। तो ये हमारे पास उस केस में करेंगे जब हमारे पास डिस्क्रीट या फिर कॉन्टिन्यूस सीरीज होती है। तो आर की वैल्यू जो फर्स्ट फोर मोमेंट कैलकुलेट करती हैं, आर की वैल्यू पुट करके चलेंगे वन टू थ्री और four. Various moment about zero कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, इसको भी टेबल की हेल्प से हम समझते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले इंडिविजुअल सीरीज़ है, फिर डिस्क्रीट या फिर कॉन्टिन्यूस सीरीज़ है। इंडिविजुअल सीरीज़ में जब हम कैलकुलेट करते हैं तो उसका फॉर्मूला रहता है न्यू वन का समीशन ऑफ एक्स माइनस में zero की पावर वन, क्योंकि फर्स्ट मोमेंट है तो वन आ जाएगा, divide by number x minus zero, zero जब हम एक्स में से माइनस करेंगे तो सिंपल एक्स ही बचेगा, तो एक्स की पावर वन हो जाएगा, समीशन एक्स की power one divide by number. तो ये किसको डिनोट करता है, मीन को डिनोट करता है। जब हम summation x divide by number करते हैं तो किसका फॉर्मूला होता है, मीन का फॉर्मूला होता है। डिस्क्रीट सीरीज के केस में फ्रीक्वेंसी आ जाती है, फ्रीक्वेंसी से मल्टीपल कर दिया जाएगा एक्स को, summation of f x divide by n. तो ये डिस्क्रीट या कॉन्टिन्यूस सीरीज के अंदर मीन कैलकुलेट करने का फॉर्मूला होता है, तो इसको मीन से डिनोट कर देंगे। अगर सेकंड मोमेंट कैलकुलेट करना है nu two summation of x minus में zero, इसका पावर क्या हो जाएगा टू, सेकंड मोमेंट है तो टू पावर हो जाएगी डिवाइड बाय नंबर। एक्स को इसको सिंप्लीफाई करने के लिए क्या करें, समीशन एक्स का स्क्वायर हो जाएगा डिवाइड बाय नंबर। अगर कंटिन्यू डिस्क्रीट सीरीज है तो यहाँ पे सिंप्लीफाई क्या हो जाएगा, फ्रीक्वेंसी से मल्टीपल हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे फ्रीक्वेंसी पाई जाती है डिस्क्रीट या कॉन्टिन्यूस सीरीज में। जैसे यहाँ पे एक्स का स्क्वायर है, यहाँ पे फ्रीक्वेंसी एक्स का स्क्वायर हो जाएगा, फिर उसका समीशन करेंगे डिवाइड बाय एन करेंगे सेकंड मोमेंट की वैल्यू कैलकुलेट करने के लिए। थर्ड मोमेंट कैलकुलेट करने के लिए समीशन ऑफ एक्स माइनस में zero, थर्ड मोमेंट है तो पावर में थ्री हो जाएगा डिवाइड बाय नंबर्स, तो फॉर्मूला आ जाएगा summation x cube divide by number. Simple जब हम डिस्क्रीट या कॉन्टिन्यूस सीरीज में वैल्यू कैलकुलेट करेंगे तो इसके एक्स के आगे क्या हो जाएगा, फ्रीक्वेंसी लग जाएगा, summation f x cube divide by number हो जाएगा। फोर्थ मोमेंट कैलकुलेट करने के लिए nu four summation of x minus में zero की पावर फोर हो जाएगी, क्योंकि फोर मोमेंट है, डिवाइड बाय नंबर।
तो हमारे पास सिंपलीफाई फॉर्मूला आ जाएगा समेशन ऑफ एक्स की power four divide by number. तो यहाँ पे फ्रीक्वेंसी से मल्टीपल कर देंगे, समेशन ऑफ फ्रीक्वेंसी एक्स की पावर फोर डिवाइड बाय एन हो जाएगा। तो यहाँ पे जो मोमेंट की वैल्यू है जो हम इसको एक्सटेंड कर सकते हैं हायर पावर के लिए, लेकिन ज़्यादा तक मेनली सिर्फ चार मोमेंट की वैल्यू है जो कैलकुलेट करते हैं। नेक्स्ट कवर करते हैं कंसेप्ट, कहते हैं कि जब हमें कन्वर्ट करना होता है, जब हम कन्वर्जन करते हैं non-central Moment का, जिसमें इंक्लूडिंग किया गया zero को भी central moment में, तो कैसे हम non-central Moment को central moment में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो इसके लिए हमारे पास है जो रहता है ये तरीका, टेबल की हेल्प समझते हैं। सबसे पहले using moment about assume mean लेते हैं, फिर इसको अज्यूम मीन, फिर नेक्स्ट कहते हैं यूजिंग moment about origin. तो कैसे हम लेके चलते हैं इसको, जब हम अज्यूम मीन लेके चलते हैं तो इसको म्यू वन से नोट करते हैं, is equal to mu one mu dash one minus में म्यू डैश वन। तो ये सेम वैल्यू होगी, म्यू वन का डैश म्यू वन डैश, तो यहाँ पे माइनस करके क्या आ जाएगी, zero हो जाएगी हमेशा, क्योंकि यहाँ पे सेम वैल्यूज है दोनों। ऐसे अगर हम ओरिजिन से लेके चलते हैं तो क्या होगा, ये zero हो जाएगा, क्योंकि ओरिजिन का मतलब क्या है, zero, तो म्यू वन क्या हो जाएगा, zero हो जाएगा। नेक्स्ट में mu two is equal to mu dash two minus में म्यू डैश वन का स्क्वेयर। तो अगर बात की जाए ओरिजिन की, तो ओरिजिन में हम कैसे नोट करते हैं, न्यू से, वी से नोट करते हैं, यानी कि इसको ऐसे वी बनाया गया है, इसको बोलने में न्यू आता है, एन यू न्यू। तो mu two is equal to, जैसे यहाँ पे म्यू डैश टू लिया है तो यहाँ पे we to हो जाएगा, यहाँ पे हमने म्यू डैश वन लिया है तो यहाँ पे we one आ जाएगा, तो यहाँ पे स्क्वेयर है तो यहाँ पे भी क्या आ जाएगा, स्क्वेयर आ जाएगा। नेक्स्ट म्यू थ्री कैसे कैलकुलेट किया जाता है, म्यू डैश थ्री माइनस में three mu dash two multiple mu dash one plus में टू म्यू डैश वन का क्यूब। अगर हम ओरिजिन की बात करें म्यू थ्री, यहाँ पे हमने म्यू डैश थ्री लिया है तो यहाँ पे वी थ्री आ जाएगा, थ्री मल्टीपल में पड़ा है। म्यू डैश टू लिया है तो यहाँ पे we to हो जाएगा, न्यू डैश वन लिया है तो यहाँ पे न्यू वन आ जाएगा, प्लस में टू मल्टीपल में, यहाँ पे हमने म्यू डैश वन का क्यूब है तो यहाँ पे nu dash sorry nu three power हो जाएगी न्यू वन की, यानी कि टू न्यू वन की क्यूब पावर लेके चलेंगे। यानी कि यहाँ पे हमने डाटा तो मतलब कि अगर क्यूब है तो क्यूब ले लिया, थ्री मल्टीपल में, टू मल्टीपल में, थ्री और टू मल्टीपल में लिया है, प्लस माइनस पे एज लगाए हैं। फ़र्क सिर्फ किस चीज़ का है कि जब हम अज्यूमिंग से लेते हैं तो उसको म्यू डैश से नोट करते हैं, जब हम ओरिजिन से लेते हैं तो उसको न्यू से, यानी कि वी जिसे हम देखने में वी लगता है ये, तो इसको न्यू से डिनोट कर, डिनोट करते हैं, सिर्फ इतना फ़र्क है। अगर हम म्यू फोर की वैल्यू कैलकुलेट करते हैं तो कैसे कैलकुलेट की जाएगी, म्यू डैश फोर माइनस में four mu dash three mu dash one plus में six mu dash two mu dash one का स्क्वेयर माइनस में थ्री म्यू डैश वन का फोर।
यहाँ पे म्यू डैश फोर है, यहाँ पे न्यू फोर हो जाएगा, माइनस में फोर म्यू डैश थ्री है, यहाँ पे फोर वी थ्री हो जाएगा, मल्टीपल में म्यू डैश वन है तो यहाँ पे वी वन हो जाएगा, प्लस में सिक्स म्यू डैश टू है तो यहाँ पे प्लस सिक्स वी टू हो जाएगा, म्यू डैश वन का स्क्वायर है तो यहाँ पे वी वन का स्क्वायर हो जाएगा, माइनस में थ्री म्यू डैश वन का पावर फोर है तो यहाँ पे माइनस का थ्री वी वन का पावर फोर हो जाएगा। नेक्स्ट मीन अज्यूम प्लस में मी म्यू डैश वन हो जाएगा, यहाँ पे variance mu dash two minus में म्यू डैश वन की स्क्वायर। तो इस तरीके से हमने कन्वर्ट करना है नॉन सेंट्रल वैल्यू को central moment में। नेक्स्ट आता है कि अगर कन्वर्ट करते हैं central moment को non-central moment में जिसमें zero को भी शामिल किया गया है, तो यहाँ पे अपन इसको टेबल की हेल्प से समझते हैं। Moment about any value A from central moment, moment about zero from central moment. तो यहाँ पे म्यू डैश वन कैसे कैलकुलेट करेंगे, मीन माइनस में अज्यूम करके। ऐसे यहाँ पे अगर zero से लेके चलते हैं central moment को तो nu one is equal to assume plus में म्यू डैश वन और मीन। म्यू टू डैश कैसे कैलकुलेट करते हैं, म्यू टू प्लस में म्यू डैश की वन उसका होल स्क्वायर। यहाँ पे we to आ जाता है, म्यू टू प्लस में वी वन का स्क्वायर। यहाँ पे म्यू डैश थ्री कैसे कैलकुलेट करते हैं, म्यू थ्री प्लस में three mu dash two mu dash one minus में टू म्यू डैश वन का क्यूब। यहाँ पे न्यू थ्री कैसे कैलकुलेट करते हैं, म्यू थ्री प्लस में three nu two multiple nu one minus में टू न्यू वन की पावर क्यूब करके। यहाँ पे म्यू डैश फोर कैसे कैलकुलेट करते हैं, म्यू फोर प्लस में four mu dash three into mu dash one minus में six mu dash two multiple में म्यू डैश वन का स्क्वायर प्लस में थ्री म्यू डैश वन की पावर फोर। यहाँ पे न्यू फोर कैसे कैलकुलेट करते हैं, म्यू फोर प्लस में फोर न्यू थ्री मल्टीपल करते हैं न्यू वन से माइनस में सिक्स न्यू टू माइनस में न्यू वन का स्क्वायर प्लस में थ्री न्यू वन की पावर फोर। तो यहाँ पे क्या पॉइंट ध्यान में रखना है हमने, सबसे पहला ही कहता है कि जो साइन होते हैं वो रिवर्स होते हैं और what we had while converting moment about assume mean into central moment. कहता है जो साइन होते हैं वो रिवर्स कर देते हैं जो जब हम कन्वर्ट करते हैं moment about assume mean को central moment में। कहते हैं ज़रूरी है फाइंड करना मीन कन्वर्ट करने के लिए central moment को non-central moment के अंदर। तो इस तरीके से बच्चे हमारे पास कंसेप्ट बनता था। I hope क्या आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्लास से कवर करेंगे यूटिलिटी ऑफ मोमेंट, क्या अब इसको यूटिलिटी को कवर करेंगे नेक्स्ट क्लास से। ऐसे ही रेगुलर क्लासेस देखने के लिए आप मेरे यूट्यूब चैनल Commerce Proficiency को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि जब भी मैं वीडियोस अपलोड करूँ सबसे पहले नोटिफिकेशन के पास जाए, आप वीडियोस को सबसे पहले देखें और आपकी स्टडी बूस्टअप हो।